बिदा नेक्स्ट इस रिफ्रेक्शिन ऑफ लाइट हम काफी टाइम से बढ़ा सिर्फ और सिर्फ रिफ्रेक्शन ही देख रहे थे पहले मने प्लेन मिर्र देखा और फिर मने स्फेरिकल मिर्र देखा मैं आपको पहले से भी क्लियर कर चुका हूँ कि हमारे mostly questions जो है वो स्फेरिकल मिर्र के reflection के ही होते हैं प्लेन मिर्र के बहुत ही कम सवाल होते हैं हाला कि हमने बहुत जाए टाइम उसमें लगा दिया बट उसका एम बढ़ा mostly है ना reflection को समझना था मिर्र प्लेन मिर्र के सवाल के पूछ जाने के संभावना बहुत कम रहती है mostly सवाल अपने स्फेरिकल मिर्र के ही रहते हैं तो चले बटा आगे बढ़ते हैं अब हम रिफ्रेक्शन पढ़ते हैं सबसे पहले बढ़ा रिफ्रेक्शन के में एक छोड़ी सी डेफिनेशन देना चाहता हूँ माल लेजे कि आपके पास दो अलग-अलग मीडियम है यह माल लेजे कि यह मीडियम वन है यह मेडियम टू है ट्रांस्पेरेंट इंटरफेस है कोई लाइट इस तरह से एंटर की ऐसे आई और एंटर करने के बाद माल लेजे कि ऐसे निकल गई जो रे आरहे ही उसे हम इनशिलेंट रे कैसकते है और जो रिफेक्ट होने के बाद गई उसे हम आफ वार के स्थे अनिवाले चोरी होगी उसकी स्पीड अगर वीवन है तो बादा इस रिफेक्टे डरे की स्पीड वीवन नहीं होगी The reason is medium अलग अलग तो speed अलग अलग इसी तरह से अगर इसकी wavelength है कि बड़ा lambda 1 होगी तो इस refracted ray की wavelength बड़ा lambda 2 होगी मतलब different होगी तो यहां समय बोलना चाहता हूँ कि इस तरह से medium change करने पर light की जो velocity और wavelength change होती है This phenomenon is known as reflection और generally, generally मतलब अक्सर light जो होती हो medium change करने पर bend होती है Generally, एक case में bend होती है कौन से case में? जब ray आपकी सिधी आ रही हो, नॉर्मल ही आ रही हो बाकी हर case में bend होती ही होती है तो बड़ा चोटे से definition लिखते है प्राव संचर शनॉ आपकी आपकी से चाएड़ते है उड़ाल से फवस्तनी आपकी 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 ओधकी है लिखते है लॐ आवते है वन मेडियम तू अनादा इस फेनमनन इस नोन आज रफ्रेक्शन इस ही को हम रफ्रेक्शन कहाते है फिर ना लेकिन रफ्रेक्शन तो कहाते है लेकिन रफ्रेक्शन में अकसर लाइट की बेंडिंग में होती है बार-बार अकसर या जनरली शक इसलिए उसकर रहा हूँ क्योंकि एक केस में बेंडिंग नहीं होती है अगर रे नॉर्मल है तो बेंडिंग नहीं होगी अथरवाइस बेंडिंग तो होगी Generally, Ray bends when it travels from one medium to another जब भी एक medium से दूसरी medium में जाएगी तो अक्सर आपकी बड़ा ray bend होगी, अक्सर bend होगी सिर्फ एक case को छोड़ कर that is normal incidence बड़ा बाग की हमेशा bend चलिए बड़ा, अगली बात हमार पास दो laws of reflection है जिस तरह से बड़ा हमार पास दो laws of reflection थे वैसे से बड़ा मर पास दो laws of reflection भी है, तो चलिए उनको भी देखते है heading लिखे बड़ा laws of reflection पहला लो तो बड़ा reflection जैसा सा ही low है, वो ऐसा कहता है कि बड़ा मालनी जी कि ये कोई interface है, उसके उपर medium 1 है, उसके नीचे बड़ा medium 2 है ये इस interface का normal है normal मतलब बड़ा perpendicular line है और कोई array बड़ा ऐसे आई है, जो ray आई है बड़ा वो आपके incident ray है और reflect होने के बाद कोई ray गई है बड़ा ये आपके reflected ray है this is your incident ray of course बड़ा this is your normal और ये है बड़ा आपकी refracted ray ये है बड़ा आपकी refracted ray incident ray की तरफ बड़ा माल लेजे कि कोई vector है i vector normal की तरफ बड़ा माल लेजे कोई vector है n vector और refracted ray की तरफ बड़ा माल लेजे कोई vector है r vector ठीक है सबसे पहला लोत बड़ा ये है incident ray normal और refracted ray ये है अगर ये incident ray है ये normal है तो refracted ray भी इसी plane में होगी ऐसे नहीं हो सती ऐसे नहीं हो सती same plane में होगी if this is incident ray this is normal refracted ray must lie in this plane like this like this like this refracted ray cannot be like this or cannot be like this or cannot be like this so I just mean to say that कि पहला लो है कि incident ray refracted ray refracted ray and normal all must lie in same plane सारे के सारे same plane में लाइक है तीनो बड़ा vector same plane में लाइक है चाहिए इस बात को mathematically ऐसे लिख सहते है कि या बड़ा box product भी खहते है आप लोका हलका फुलका कभी vectors में पढ़ा हो math में तो ठीक है otherwise बड़ा सिर्फ इतना जानना काफी है कि i cross r dot n should be equal to 0 चली बड़ा हमारा second law क्या है second law के आते हैं बड़ा second law से पहले इस incident ray और normal के बीच का जो angle है ये बड़ा आपका i है इस i को बड़ा हम of course angle of incidence कहेंगे normal और refracted ray की बीच का जो angle है इसे हम r मतलब बड़ा angle of refraction कहेंगे बड़ा इसे हम angle of refraction कहेंगे और medium 1 में बड़ा माल लिजे की speed of light v1 है और medium 2 में बड़ा माल लिजे speed of light v2 है तो Snellsla says that sin i by sin r is always equals to v1 upon v2 is always equals to v1 upon v2 fair enough ये बड़ा दो speed of light होती है ये medium के property होती है constant है और हमें के सवाल में दे रखाऊगा में चिंता करने के ज़रत नहीं है इसी तरह से इस दूसरे medium के अंदर जो speed of light है उसको हम लिख सकते है velocity of light in vacuum upon n2 ये जो n2 है ये आपके इस medium 2 का refractive index है आप कैसक्तिव कि n2 is basically refractive index of medium 2 हम बड़ागे v1 को लिख सकते है c upon n1 v2 को डाम लिख सकते है c upon n2 n2 उपर गया n1 नीचे गया तो snell slow बहुत ही ऐसे याद करने वाले format में change आएगा n1 sin i is equals to n2 sin r n1 sin i बड़ा n1 is medium का refractive index into sin i should be equal to is medium का refractive index into sin r and that should be equals to n2 sin r ये बड़ा हमारा snell slow है this law is known as your snell slow तो angle of incidence को और angle of refraction को relate करने के लिए either you have to remember this or this अक्सर बड़ा सवालों के अंदर v1 v2 नहीं दिये होते हैं अक्सर सवालों के अंदर में n1 n2 दे रख्यों होते हैं तो बड़ा हम अक्सर ये वाला याद करते हैं हाला कि snell slow आप इसको भी कह सकते हो इसको भी कह सकते हो एक ही बात है कोई बहुत बड़ाइस मंतर नहीं है this is our snell slow I hope इस बात का आप समझ गयोंगे तो angle of incidence को और angle of reflection को relate करते वे हमारे पास एक snell slow है और हमारे mostly सवाल जो होंगे बड़ा वो i और r को relate करने से बड़े आराम से बन जाएंगे हमें कोई खास दिक्कत इसमें नहीं आएगी हम इस snells लोको आगी जातर कभी ने कभी wave optics से भी प्रूव कर सकते हैं कर सकते हैं कि बड़ा कभी ने करेंगी भी शाहतर पन ठेक है आगे चलिए बड़ा इस snells लोको बड़ा मैं एक तरीके से और प्रूव कर सकता हूं मतलब मैं wave optics का use किये बिना प्रूव कर सकता हूं और एक छोटा सा principle है फर्माट principle हाला कि मैरे कोर्स में नहीं है लेकिन बहुत ही आसान सा है इसलिए मुझे लगता है कि मैं प्रूव कर देता हूं मैं पहले इस बादो clear कर दूँ कि बड़ा फर्माट principle हमारे कोर्स में नहीं है लेकिन ऐसे जानने में इसलिए इंट्रेस्टिंग लगता है इसलिए आप उसका अलका सा देख सकते हूं तो एक बड़ा छोटी सी हैडिंग लिखें बड़ा ज्यादा टाइम नहीं लूँगा आप लोगों का that is proof of snail slow बड़ा मैं इसको फर्माट प्रिंसिपल से प्रूव कर रहा हूं और फर्माट प्रिंसिपल ये कहता है कि light को एक जगह से दूसरी जग़े तक जाना हो तो light हमेशा उस पात को चुनती है जिस पात के अलॉग उसे सबसे कम टाइम लगता है एक जगह से दूसरी जग तक जाने में तुम एक बार यस बात को लोस्त टरीप्ड है पहर एवरित एधर डियक लिख गातだ, लिए से नहीं। लाइट को एक जगे से दूसरी जगे तर ट्रवल करने में सबसे कम समय लगे लाइट हमेशा है उस पात को फोलो करेगा चलिए बड़ा कैसे ब्रू कर सकते हैं अभी देखते हैं मान लिजे बड़ा आपके पास कोई मीडियम है ऐसे यह इंटरफेस है बड़ा मलत बीच का पार्टिशन है इसके ओपर मीडियम 1 इसके नीचे मीडियम 2 यहाँ पर स्पीड ओफ लाइट वी 1 बड़ा मान लिजे लिजे दों C अपॉन N1 N1 पामके मीडियम का रुफ्रेक्टिव इंटक से ड़समेश प्रोन है पार्समेश अपमीडियम 2 इन Fine स्पीड ओफ दों तों इसके मीडियम 2 का रुफ्रेक्टिव इंटक से अलते ब्ल़ा मान लिजे कि इस B point पर आना है, ठीक है, यहां से बड़ा मने एक perpendicular खीजा, this perpendicular is, let's see, B point से बड़ा मने इस interface पर perpendicular खीजा, let's see, this point is D, तो बड़ा आपका, A point और B point fix है, of course बड़ा आपका C point और D point अब light को बड़ा A से B तक आना है, light बड़ा यूँ आकर ऐसे भी आ सकती है, light यूँ आकर ऐसे भी आ सकती है, light यूँ आकर ऐसे भी आ सकता है, जिस रास्ते से जाएगी, उस रास्ते में time सब से कम होना चाहिए, तो हमने ऐसा माल दिया, let's see, light पहले यूँ गई, straight line के लोग, और जैसे interface change वा, उसके बाद light ऐसे चली दिया, फिर ड़ा, ये वाला angle मैंने एक बार के लिए I बोल दिया, बड़ा ये वाला angle 90-I, तो ये वाला angle फिर से आपका आई, बड़ा मैंने इस angle को एक बार के लिए R बोल दिया, तो ये 90-R, तो ये वाला angle फिर से कितना आगया, R, बड़ा जी, ये वाले distance मैंने एक बार के लिए X बोल दिया, X बड़ा मुझे पता नहीं, निकालना पड़ेगा, X इस तरह से चूज करेगी ये light, कि बड़ा उसको एक जगह से दूसरी जगह, तो अगर ये distance आपके पास X है, तो मेरे प्यारे बच्चों, ये distance आपके पास आएगी, CD-X, ठीक है डा, अब देखना आप, ये distance है AC, ये distance है X, तो ये distance होगी है, root of, बड़ा बोलना, AC का स्क्वार, प्लस X का स्क्वार, बड़ा ये distance बोलना कितनी है, बड़ा ये distance है, BD, और ये है CD-X, तो ये distance है, root of, BD का स्क्वार, प्लस, बड़ा ये वाले distance, CD-X का होल स्क्वार, हमें time निकालना है, कि इस light को यहां से यहां तक आने में time किता लएगा, बड़ा time लेगा, पहले यहां से यहां तक का time, फिर यहां से यहां तक का time, यहां से यहां तक के time को यह लिख दिया है, T1, और यहां से यहां तक के time को यह लिख दिया है, T2, बड़ा पहले T1 लिखाओ, T1 आएगा, ओ स्वारी, T1 तो लिख लाए, यहाँ पर light की speed कितनी है तो मेरे बच्ची बोलनागा यहाँ पर light की speed है C upon N1 प्लस यहाँ से आतकाने का time केतना है तो आप बोल से यह वाले distance देट इस root of बोलना BD का स्क्वार प्लस CD-X का whole square अपोन बड़ा जी यहाँ पर speed कितनी है मेरे ख्यादरा speed है C upon N2 यह हमारे पास time आई गया and we know it very well कि हमारे तो time है वो as a function of X आया है वो as a function of X आया है अलग-अलग X के लिए time की value अलग-अलग आएगी अलग-अलग बागी तरसे तो fix है अलग-अलग X के लिए time अलग-अलग आएगा बढ़ा रय-इउ जाकि आएगी time उच ओर होगा रय-इउ जाकि आएगी time उच ओर होगा तो अलग-अलग X के लिए time अलग-एलग होगा मुझे वो वाला X चू going करना है जिस X के लिए time सबसे least हो तो आप कोगे सर बिसिकली यहां पर टाइम जो है वो as a function of x है और इन यहां से यहां तक आने के हजारों करोडों अरवों खर्वों रास्ते हो सकते हैं उन सारे के सारे रास्तों में से लाइट उस रास्ते को चूज करेगी उस पाथ को चूज करेगी जिसके along उसे एक जगह से दूसे जगह तक आने में टाइम सबसे कम लग रहा है ठीक है और यू नॉइट वेरिवल उसके लिए हम क्या करते हैं मेरे बच्चे वो रहेंगे सर उसके लिए हम यह करते हैं बढ़ा बताओ क्या करते हूँ अगर आपको मिनिममम टाइम चीदे मेरे बच्चे वो रहेंगे सर दी टी बाइ डी एक्स निकाल लो एंड इक्वल टो जीदू करते हूँ करता हूँ बढ़ा एन वन उपर आएगा तो एन वन को तो उपर लिग लिया नीचे बढ़ा सी है इसको डिफरेंशेट करना है एक्स के रेस्पर्ट में अभी करता हूँ बढ़ा आपको हलका फूल का चेंड रूल आता होगा मेरा काम चल जाएगा एसी स्क्वार क्लस एक्स स्क्वार की पावर हाफ है तो पहले बढ़ा हाफ को तो ऐसे कर लो और मेरे पास आगया एक्स का स्क्वार प्लस एक्स का स्क्वार की पावर माइनेस अ खतम नहीं है बढ़ा चेंद रूल में हम अंदरवाले को ओर कॉर डिफॉरेंशेट करते हैं अंदरवाल में वढ़ा एक्स इसका स्क्वार तो constant है पहले बढ़ा, पावर हाफ लगा रखे हो, उसको नीचे लेकिया दो, और आपके पास आगया है, बीडी का स्क्वार, प्लस, cd-x का होल स्क्वार की पावर, बीडी का स्क्वार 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 का स्क को, into minus 1, यह बटा minus 1 किस बात का, यह जो x है, इसका differential नाएगा 1, बाहर साइन लगा रखा है minus, and it should be equal to 0, और यह बटा जगह चाहिए थोड़ी से लिखने के लिए, मैं याँ लिखता हूँ, थोड़ा साँ चाहिए, मस, काम चाल जाएगा, हो गया, हो गया, बटा 2 से 2 कैंसल, 2 से 2 कैंसल, हम बड़े आराम से लिख सकते हैं, बटा C से C कैंसल, n1, x upon, बटा इसे नीचे लिएँगा, upon under root of ac का square, plus x square, is equal to, बटा 0 था तो मैं इसको इधर लिया है, उसको इधर रहिए, और मेर पास उधर आगया, cd minus x, ठीकिए बटा, n2 उपर है, और नीचे बटा क्या आगया, bd का square, plus cd minus x का whole square, पूरे का root, अब देखो बटा क्या लिखा हो है, x upon under root of ac का square, plus x का square, x upon under root of ac का square, plus x square, I think it is perpendicular upon hypotenuse, बटा तो sin i आगया, तो आप कैसे अप्तियों के सरह ये लिखा हो है, n1 sin i, अच्छी बात विटा, that is equals to n2, बटा देखो क्या लिखा हो है, cd minus x upon under root of bd का square, plus cd minus x का whole square, तो आप कैसे अप्तियों के सरह sin r लिखा हो है, that comes out to be sin r, तो n1 sin i is equals to n2 sin r, तो हमें इस तरह से format principle साइस बाग को बड़ा राम से प्रूव कर सकते हैं, हमने कर भी दिया, I hope आपको ठीक भी लगा होगा, अच्छा लगा होगा, हो सकता है बड़ा से कभी ने कभी कोई बढ़िया, यूज आपको मिल जाए, इसलिए बड़ा मैंने बताया है, बाग के बड़ा ठीक है, derivation तो मैंने ऐसे बता दी, मुझे लगा कि आप लोगों को हलका पूल का interest रहेगा, हला कि इसमें maths ठीक था थी, बड़ मुझे ऐसा लगा बड़ा आप लोगों को इतनी maths तो आती है, डिफ्रेंटिशन इतना लोगों को आता ही है, आगे चलिए बड़ा, next is, next is, सुने कभड़ा, कुछ cases है, कुछ special cases है, सबसे पहला है, normal incidence, बड़ा के पास, ये interface, इसके एक तरफ, refractive index N1, दूसरी तरफ, refractive index N2, बड़ा ये normal है, और normal incidence का आर्थ है, कि light को हमने normal के along एफेक दिया है, light को अगर normal के along एफेक दिया है, तो incident ray और normal के बीच में, angle हो गया है, जीरो, मतलब angle of incidence हो गया है, जीरो, we know that कि N1, sin I, is equals to N2, sin R, sin 0 की value 0 है, तो of course, बड़ा हमारे R की value भी क्या नीजी है, 0, तो आप कैसा हते होगी, R की value भी 0 आएगे, इसका मतलब हमारे जो ray है, वो normal के along ही निकल जाएगे, आपका I is equals to 0, तो आपका R is equals to 0, और ray बिलकुल undeviated निकल गई है, सर आपने तो लिखाया था कि, जब भी reflection होगा तो deviation होगा, ने बेटा मैंने ऐसा नहीं कहा था, मैंने कहा था कि generally deviation होता है, इस case को छोड़के, बल्कि इस case में मेरे बच्छों से, इस case में deviation कितना आएगा, तो मेरे बालत बुलेंगे, सर इस case में deviation तो 0 आएगा, सर रे तो सीधी निकल गई है, पहले भी यूँ आ रही थी, और यो fraction होगे के बाद भी message आ रही है, सर किसी प्रगार कोई deviation नहीं है, सही बाद बढ़ा, next is, बढ़ा, हमने एक case देख लिया, अगला और देखते हैं, second case, dancer to rarer, dancer medium से, अगर rarer medium में जा रहे हो, बढ़ा, उस case में, क्या deviation होगा, किधर रे मुड़ेगी, इस बात को मलकासा, देखते हैं, अच्छा लाएगा, सुनना, बढ़ा, माल लेजे, कि ये interface है, इसके एक तरफ dancer medium है, बढ़ा, इसको nd लिख दिया है, इधर rarer medium है, dancer medium उसको बोलते हैं, जिसका refractive index जादा हो, तो अगर ये dancer medium है, और अगर ये rarer medium है, बढ़ा, उस case में, obvious बात है, कि nd की value बड़ी होगी, कोई ray है, ऐसे आईगे, और ये angle of incidence आपका आई, ये ray ऐसे निकल जानी चाहिए, जानी ऐसे चाहिए थो, अगर जाएगे ने, सरक कैसे जाएगी, किदर जाएगी, तो उसके बढ़ा मजे angle of reflection निकालना पड़ेगा, angle of reflection के लिए snail slow, बड़ा क्या कहता है हमारा snail slow, हमारा snail slow कहता है, कि nd into sin i is equals to nr into sin r, मैं बड़ा आराम से कह सरता हूँ, कि sin r is equals to nd upon nr into sin i, अब देखना बड़ा, ये nd upon nr, ये जो fraction लिखावा है, ये of course 1 से बड़ा है, और ये 1 से बड़ा है, तो पक्की बात है, कि जो r की value है बड़ा, वो i से बड़ी है, और r की value गर i से बड़ी है, इसका मतलब हमारे जो ray है, वो reflection के बड़ा यूं मुड़ जाएगी, और ये वाला angle आपके पास आएगा r, ये वाला angle आई है, तो पक्की बड़ा ये वाला angle भी आई हो गया, तो हमारे ray इस तरफ मुड़ गई है, और ये deviation आगया, बड़ा सरा चेक करना deviation कितना आगया, तो आप बोलोगे से दो बाते हैं, पहली बात तो ये है, कि जब भी dancer medium से rarer medium की तरफ जाएगे, तब ray जो है, वो normal से दूर मुड़ जाएगी, मैं बोल सकता हूँ इस बात को, कि deviates away from normal, बड़ा normal से दूर चली जाएगी, पहली बात, और दूसरी बात ये, बड़ा अगर ये वाला angle आई, तो बड़ा ये वाला angle आई, total angle r है, ये वाला angle आई है, तो हम deviation भी बड़े राम से निकाल लेंगे, लिख लेंगे कोई दिक्कत नहीं आएगी, तो यहाँ पर जो हमने काम की बात याद की बड़ा हो ये है, कि जब भी denser medium से rarer medium की तरह fraction होगा, then the ray will move away from the normal ray, जो होगी, बड़ा normal से दूर जाएगी, फेल नफ, बड़ा आपका third case that is rarer to dancer, बड़ा rarer medium से अगर dancer medium जाओगे, तो क्या होगा, तो चलिए बड़ा देखते हैं, अगर rarer से dancer गए, तो क्या होगा, देखते हैं, जो भी होगा मुसे याद भी रख लेंगे, हमारे काम बाते हैं सम्बाते, आपके पास, इस तरह का arrangement है, कि बड़ा ये कोई interface, इसके एक तरफ medium 1, एक तरफ medium 2, ये मेरे बच्चे आपका normal, इस तरफ आपका rarer medium है nr, और इस तरफ आपका dancer medium है nb, और rarer और dancer का सीधा हैसाब ये है, कि dancer medium मेर रफ्रेक्टिम इडेक्स जादा होगा, और rarer medium मेर रफ्रेक्टिम इडेक्स कम होगा, तो dancer का refractive index जादा और rarer का कम, कोई ray बढ़ा, rarer medium से यूँ आ रही है, और उसका ये angle of incidence है, कुछ ना होता, तो ये ray यूँ निकल जाती, ऐसे जादी मेर रफ्रेक्टिम इडेक्स होगा है, तो रहे मुर सकती है, let's say, कि दर मुढ़ेगी check करते हैं, तो आप बोलोगे से, equation बहुत ही आसान है, nr sin i is equals to n d sin r, इससे मुढ़े आराम से लिख सकते हैं, sin r is equals to nr upon n d into sin i, अब इस चीज़ को देखना बिटा, refractive index, rare medium का कम है, और dense medium का जादा है, तो ये वाला तो fraction है, ये पक्की बात है कि 1 से चोटा है, और ये वाला fraction अगर 1 से चोटा है, तो पक्की बात है कि r की value भी i से चोटी है, और अगर r की value i से चोटी है, इसका मतलब रे जो हो मुड़ जाएगी, किदर मुड़ जाएगी, नॉर्मल की तरफ, ऐसे नॉर्मल की तरफ मुड़ जाएगी, और ये वाला angle आपके पास r आएगा, ये angle i था, तो ये angle i, ये आपका r, तो रे मुड़ गई है इस तरफ, कोई मुझसे पूछे कि sir deviation कितना है, तो मैं बोलूँका कि बड़ा ये i है, तो ये i है, ये r है, तो deviation आगया i minus r, sir पहले तो r minus i था और आप i minus r आगया, बड़ा सही बात है, बड़े में से छोटा minus कर दो, इस बार i बड़ा है और r छोटा है, कि deviation is basically, बड़ा क्या mod of i minus r, deviation जो है, उसको आप याद कर सकते हैं, कि it is simply mode of i minus r, तो बड़ा ये simple हमारा snail slow है, इसमें 3 case हमारे basic है, और बाकी हम सारी कहानी जो है, वो इन cases के एड़गे, बड़े आराम से बना सकते हैं, कोई दिक्कद इसमें में नहीं आएगी, तो चलिए, आगे चलते हैं बड़ा, आगे चलते हैं, next is, आगे बड़े बड़ा, मैं एक सवाल पूछ रहाँ, बड़ा यहाँ पर आपके पास vacuum, या air माल लेज़े, बड़ा यहाँ पर आपके पास water है, water का जो refractive index है, बड़ा आपको given है, कि वो 4 by 3 है, 4 by 3 है, आपके पास बड़ा कोई, यह normal है, और कोई ray है, बड़ा ऐसे आ रही है, यह वाला जो angle है, angle of incidence, बड़ा दिस इस गिवन आप 53, कुछ ना होता, तो ray यह निकल जाती, but we know that, creates a reflection from rarer medium to dancer medium, जिसका refractive index कम है, वहाँ से ray आ रही है, और जहां का refractive index जाता है, वहाँ जा रही है, तो अब्वेस बात है कि rarer से denser है, तो ray मुर जाएगी, किस तरफ मुर जाएगी, नॉर्मल की तरफ, तो आप कैसे प्योंकि सब नॉर्मल की तरफ मुर जाएगी, हाँ बेड़ा, नॉर्मल की तरफ मुर जाएगी, and let's say this is r, और यह हो गया आपका एक तरह से deviation, कुछ ना होता, तो ray यू जा रही थी, reflection हो गया है, तो ray यू जा रही है, अपने इधर सेधर मोड दिया है, यह आपका deviation है, मा आप सिंपल है सवाल पूछ रहा हूं, find, angle of reflection, मतलब बेड़ा r, और दूसरा सवाल, find angle of deviation, angle of deviation भी निकालना है, और आपका angle of reflection भी निकालना है, अब निकालते बेड़ा, आई देरेख्खाव, r निकालना हूं, स्नेल्स लो, स्नेल्स लो says that, बड़ा, vacuum का refractory index 1, 1 into sin 53, बड़ा, यह तो फ़िए फ़िए था, n1 sin i is equals to n2 sin r, n1 sin 53 should be equal to 4 by 3 into sin r, बड़ा, sin 53 is I think, बड़ा, खितना हूं, 4 by 5 should be equal to 4 by 3 into sin r, बड़ा, 4 से 4 cancel हो गया, और sin r की value आगे, बड़ा, कितनी 3 by 5, sin r की value बड़ा, 3 by 5 आगे हैं, तो वह अमबर पास r की value आगे, बड़ा, कितनी 37 degree, रही बागा deviation की, तो अगर यह वाला angle 53, तो बड़ा, यह वाला angle भी 53, यह total 53 है, यह 37 है, तो कितना deviation हो गया है, तो आप बड़ो से deviation is 53, minus 37, I think deviation comes out to be 16 degree, यह हमारा deviation है, और यह हमारा 16 degree, आगे चली बड़ा, इसी बात को, हमारे loss of refraction को, बड़ा, आगे बड़ाते हैं, खास तोर से, बड़ा, आपने snels लोग को, आगे बड़ाते हैं, बड़ान से करें, बड़ा आपके पास एक, transparent solid sphere है, इस तरह से, बड़ा आपके पास, यह है तो transparent, it is transparent, glass, solid sphere, बड़ा solid sphere है, और इसका refractive index, बड़ा given है, कि root 3 है, बड़ा गिवन है, कोई special type of glass होगा, उसका refractive index है, बड़ा root 3 है, बड़ा यह sphere है, यह इसका normal है, बड़ा flat surface का, normal बनाना आसान है, spherical surface का, जो normal होगा, बड़ा हमेशने कहां से, गुजरेगा, center से, यह हम जानते हैं इस बात को, तो बात सुनेगा, बड़ा, हमने कोई ray गिरा दिया ऐसे, बाहर से आ रही है, बड़ा बाहर के बार में, कुछ ना बोल रखा हो, तब भी हम बाहर तो air ही मानेंगे, बड़ा ray आई ऐसे, this is incident ray, और यह जो angle है, बड़ा आपका 60 degree है, यह जो dotted line है, बड़ा आपका normal है, जो dotted line है, बड़ा आपका normal है, because normal always passes through the center, अगर कुछ ना होता, तो हम जानते हैं कि ray जो है वो, ऐसे निकल जाते, लें कुछ तो हुआ है, it's a reflection from raradu denser, the ray must move towards the normal, normal इस तरफ है, इस तरफ मुड़ेगी, तो हमारे जो ray है, बड़ा वो hulk ऐसी, ऐसे मुझा जाएगी, और straight line के लोगों चलती रहेगी, तब तक जब तक, फिर से medium change ना हो, अब फिर से medium change होगा, कब change होगा, जब glass से air में जा रही होगी, तो फिर से reflection होगा, reflection के लिए क्या होगा, क्या ने होगा, उसके लिए मुझे फिर से normal मिराना पड़ेगा, बड़ा normal हमेशा कहां से pass होता है, center से, तो एक काम कीजिए, बड़ा यहां से फिर से normal, यह आपका normal है, करेंगे बड़ा, बाते करेंगे, बड़ा अगले रिफ्रेक्शन के लिए, यह इंसिदेंट ट्रे है और यह नॉर्मल है, इंसिदेंट ट्रे और नॉर्मल के बीच में, जो एंगल है, उसे में एंगल ओफ इंसिदेंस बोल सकते हैं, बड़ा मैं लिख इसे r2 रावन, चलेगा ने यार, अगर कुछ ना होता, तो हम जानते हैं कि रे जो है, वो यह निकल जाती, लेकिन बड़ाइट से रेफ्रेक्शन, कहां से कहां, डेंसर से रेर, ग्लास से एर में जा रही है, डेंसर से रेर है, तो आफकोर्स रे विल मूग, किदर बड़ा, नॉर्मल से दूर, यह रहा नॉर्मल, जाने चाये थी ऐसे, डेंसर से रेर है, रे मुढ जाएगी normal से दूर, तो रे निकल जाएगी ऐसे, तो फाइनली जो रे है, वो यह निकल गरी, फाइनली जो रे बाहर निकल लिए है, उसे एक बार के लिए, एमर्जेंट रे बोल रहाओ बढ़ा और इस एमर्जेंट रे ने नॉर्मल के साथ जो एंगल बनाया है उस में उसमें एक बार के लिए इभोल दिया है, एक बाकर दो बढ़ा रे जाने मोच नहीं दिया थी ऐसे और चलिगई ऐसे तो मैंने इस एंगल को बोल दिया है, deviation delta 2, बड़ा क्या बोल दिया, delta 2, अनने काफी अत्तक बड़ा सारी कहनी explain कर दिया, now you have to find everything, when I say everything, I really mean that everything, find, r1 निकालो, delta 1 निकालो, r2 निकाली, e निकाली, delta 2 निकालीजे, और net deviation निकालीजे, इतने काफ बड़ा पास, इतने सारे काफ न है, r1 निकालना है, delta 1 निकालना है, r2 निकालना है, e निकालना है, delta 2 निकालना है, अभी निकालते हैं, सरी तो spherical surface आगे, सर आपने तो जो snail slow बताया, सरो flat surface के लिए बताया, नहीं पीटा, मैंने वेल्कुल नहीं कहा कि, snail slow flat surface के लिए ही है, हाँ, हाला कि diagram मैंने ऐसे flat surface आगे बनाया थे, लगी, snail slow तो हर तरह की surface के लिए valid है, चाहिए spherical surface हो, parabolic surface हो, बस आपको normal बनाना आना चाहिए, आप लोचल कोई दिख्यों तो नहीं है, spherical surface के normal हम लोगों को बनाने आते हैं, कोई issue ही नहीं हमने पहले ही बना रखे, spherical surface बगर मैं मैं बना रखे, spherical mirror में बना रखे, चलिए बिड़ा, मैं फिर से बोलता हूँ, यह आपकी incident ray, कुछ ना होता, तो ray unical जाती, यह आपका normal है, normal और incident ray के बीच का जो angle है, मैं ऐसे बोल सकता हूँ, एक बार के लिए हमारा angle of incidence, लेकिन हम जानते हैं कि यह reflection है, rarer से denser, तो ray जो है, वो इस normal की तरफ मुड़ गई है, ऐसे, काश मैं r1 बता पाऊँ, मेरे बच्ची बोलेंगे, बार बताना तो बहुत असान है, आपको तो सिर्फ वोसे ब स्नेल स्लो लगाना है, और स्नेल स्लो लगाती है, बड़े आराम से हमारा r1 आ जाएगा, तो चली बड़े, स्नेल स्लो लगाई है, क्या कहता है स्नेल स्लो, बढ़े बाहर तो air है, तो 1 इंटू साइन 60, इस इक्वोस तो, अंदर, अंदर बड़े, रूट 3, इंटू साइन आरवन, बड़े, साइन 60 होता है, रूट 3 बाइटू, वह साइन 2, बड़े, साइन 50 दिक बॉरे, साइन 30 बेये है, अब रही बात बड़ेशन की, अभिन सोचे लेड़ेशन, गएर यह वाला एंकल 60 है, तो यह वाला टोटल एंकल 60 हो गया, उस में से 30 ही हो गया, और अगर 30 यह हो गया तो अपना डेविशन पहला हो गया तीस दिगरी डारशन में चेक कर लो बड़ा ऐसे clockwise ठीक है डा अब R2 निकालते हैं R1 से R2 किसी स्नेल स्लस थोड़ी आएगा और जोमेटरी से आएगा यहां से यहां कोई तेरी रेडियस है यह लेंथ भी तेरी रेडियस है अब इस ट्राइंगल को देखो अब इस ट्राइंगल को देखो यह लेंथ और यह लेंथ सेम है तो हम कह सकते हैं कि इसके सामनेवाल एंगल और इसके सामनेवाल एंगल सेम होगा इस side के सामने वाल एंगल है 30 degree, तो इस side के सामने वाल एंगल भी तो 30 degree, तो आप R2 को बड़े आराम से बोल सकते हुए, sir, R2 तो आएगा 30 degree, तो R1 से हमने जो R2 निकाला है, वो किसी silence law से निकाला है, वो हमने geometric से निकाला है, आसान काम था, अब अगेन फिर से reflection हो रहा है, और और इस बार reflection बड़ा कहां से का, denser से rarer, तो R2 जाने चीए थी ऐसे, ये normal है, normal हमेशा फिर से कहां से पास होगा, center से, रे को जाना चीए था, ऐसे normal की तरफ नहीं मूड़ेगी बड़ा, ये तो denser से rarer है, normal से दूर मूड़ जाएगी, और ये बड़ा आपका angle बने e बो एक तरह से, इस reflection के लिए, ये angle of incidence है, और ये angle of reflection है, angle of incidence गिवन हो, और angle of reflection निकालना हो, तो सबसे अच्छा जुगाड क्या है, आप बड़ा के से, एक जुगाड है, कौन सा, स्नेल स्लो, तो यहां से यहां स्नेल स्लो लगाईए, आप को होगा सर, अंदर का refractive index है, root 3, into sin 30, should be equal to, बड़ा बाहर के लिए, 1 into sin 30, बड़ा sin 30 होता है, half, तो मेरे पास आगया, sin e is equals to root 3 by 2, बड़ा e की value आगया, आपके पास 60 डिगरी, तो यह वाला अगल है, आपके पास 60 डिगरी, यह वाला अगल आपके पास 30 है, बड़ा देखना, यह वाला angle अगल अगर 30 है, तो इ next year deviation भी कितना आगया, 30, I hope it's okay, दोनो deviation आगया, अब महन से पुझा, net deviation क्या आएगा, देखो बड़ा, पहला deviation है, इस तरफ 30 डिगरी, अगला deviation है, इसी तरफ 30 डिगरी, तो net deviation कितना हो गया, 60 डिगरी, आप चाहो तो यह वाला net deviation डिगराम में भी दिखा सकते हो, अगर कु कोई reflection reflection ना होता, तो ray जा रही होती, ऐसे, और दोनो reflection होने के बाद, final ray जा रही है, ऐसे, तो मैं इस ray को पीछे की तरफ खीच दूँ, खीच दूँ, खीच दूँ, अब देखना, कुछ ना होता, तो ray जा रही थी, ऐसे, और दोनो reflection होने के बाद, ray जा रही है, ऐसे, तो मे यहां पर मेरा मेन एम यह बताना था कि स्नेल स्लो लगाने के लिए आपको बड़ा को खास पंचायत करने की जबत नहीं कि ना वो फ्लैट सर्फेस में है स्ट्वरिकल सर्फेस हागी कैसी नी सर्फेस क्यों ना हो अगर हम नॉर्मल बना सकते हैं तो हम बड़े आराम सोस पर स् the point.